Here at Itanagar, capital of Arunachal Pradesh, and today we are going to interact with Amjad Tak. He is a commissioner of education. Arunachal Pradesh के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है क्योंकि हजारों टीचर्स हैं यहाँ पे, ssa टीचर जो पहले सर्व शिक्षा अभियान के तहत, अ, जिनको रिक्रूट किया गया था, वो काफ़ी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में ये एक स्कीम थी। अब ये अरुणाचल गवर्नमेंट ssa teachers को सीनियरिटी बेसिस पे रेगुलर करने वाली है। ये हम कमिश्नर से जानेंगे, अमजद ताक जी से। सर, कितने लोगों को कैसे किया जाएगा सर प्रोसेस?
आप regularization is a continuous process. पिछले साल भी हमने टीचर्स रेगुलराइज किए थे और जो रेगुलराइजेशन होता है वो सीनियरिटी बेसिस पे ही होता है। 2006-7 के काफ़ी teachers, almost all the teachers of 2006 and 7 recruited, they have been regularized. और इस बार कुछ बचे हुए टीचर हैं तो 2007 में जिनका रिक्रूटमेंट हुआ था, और उसके बाद में some of the teacher from 2008 recruitment, तो will be taking उनको लेके और, अ, ऑलमोस्ट 500 टीचर्स का रेगुलराइजेशन करने का प्रोसेस अभी हमने शुरू किया है और डेटा इकट्ठे कर रहे हैं। और जैसा आपने बताया, रेगुलराइजेशन बिल्कुल सीनियरिटी बेसिस पे ही किया जाएगा, उसमें किसी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं होगी।
सर, आपने एक नोटिस निकाला जिसमें आपने कहा लॉबी या ज़्यादा पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट नहीं करनी चाहिए, क्या चीज़ को लेके सर? अगर
नहीं, मैं, मैंने अभी एक, अ, एडवाइजरी निकाला है, अ, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके लिए, उसमें मैंने यही मेंशन किया हुआ है कि जिन जिन टीचर का रेगुलराइजेशन हो रहा है उनका टाइम बाउंड रेगुलराइजेशन है, जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है वो तो होगा ही, उसमें वो अननेसेसरी उन्हें कहीं जाके कोई अगर उनको थर्ड पर्सन अश्योरेंस देता है कि हम आपका रेगुलराइजेशन करवा देंगे, you know offering some undue mean, थोड़ा अवॉइड करना है और गवर्नमेंट पे फेथ रखिए। और आप सिस्टम, अ, बहुत स्ट्रांग है और जो सीनियरिटी लिस्ट है वो भी हमने अपनी वेबसाइट पे भी हम डाल देंगे और उसके अलावा ऑफिस में भी अवेलेबल है। अगर किसी भी टीचर को कहीं कंफ्यूजन होता है कि हमारा रेगुलराइजेशन नहीं होगा या किसी जो, अ, आउट ऑफ टर्न रेगुलराइजेशन हो सकता है किसी का, तो ऐसी बिल्कुल किसी भी तरह की कोई गुंजाइश नहीं है। और ये मैटर, अ, ऊपर के लेवल तक, अ, you know government के लेवल पे, टॉप लेवल पे भी इस चीज़ की मॉनिटरिंग हो रही है। तो हम्म,
सर, सर, अ, हमने जानना है कि आपने कहा था कि ये यूनिफॉर्म को लेके पिछले साल यूनिफॉर्म दी गई थी, इस बार आपने ये कहा 18 करोड़ फंड आया, बट वो लैप्स भी हो सकता है।
हम्म।
ये आप लोग की गवर्नमेंट अभी तक सेशन, अ, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, यूनिफॉर्म को लेके आप लोग डीबीटी मोड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं?
देखिए, यूनिफॉर्म में हमें प्रॉब्लम आ रही थी काफ़ी, और पिछले साल पैसे हम डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं कर पाए।
और ये यूनिफॉर्म का जो पैसा है, जो स्टेट, वो डीबीटी मोड में ही होता है, वो डायरेक्ट स्टूडेंट के अकाउंट में जाता है। अब जब हमने पीएफएमएस में पता किया, तब हमें पता लगा कि लगभग 15 से 20 परसेंट स्टूडेंट ही इसके बेनिफिशियरी हो पा रहे हैं। बाकी का या तो अकाउंट आपका डॉर्मेंट अकाउंट है या फिर कुछ क्रेडेंशियल्स आपके ठीक नहीं है, तो इसलिए पैसा आपके अकाउंट में जमा नहीं हो पाता। तो इस बार हमने ये डिसाइड किया है कि हम टारगेटेड अप्रोच लेके चलेंगे, क्योंकि ऑनरेबल मिनिस्टर सर ने अपने लेवल पे मीटिंग भी किया था और किया था कि अगर टेक्निकल इश्यूज होते हैं कुछ और उसके कारण अगर बच्चे को हम डिप्राइव हो रहा है, जिसको हमें यूनिफॉर्म देनी है वो नहीं दे पा रहे हैं, तो उस चीज़ को रिजॉल्व किया जाएगा। और उसके लिए हम थोड़े सिस्टमिक चेंज भी कर रहे हैं। We are involving district administration, so DM के you know direction में अगर हम किस पेमेंट का हम सोच रहे हैं कि कैश पेमेंट तो होगा नहीं, तो चेक से ही पेमेंट जाएगा, बट ये under observation of district magistrate, ताकि वो uh, बिल्कुल एक्चुअल बेनिफिशियरी को पहुंचा जाए और वो उसको हम ट्रैक भी कर सकें कि वो पैसा कहाँ गया है। तो पीएफएमएस के मोड के बजाय में अगर हम इसको ट्रैक कर सकते हैं तो हम लोग वो मोड आइडेंटिफाई, अभी हमने डिस्कशन किया है डिपार्टमेंट लेवल पे, और अगर ऊपर से हमें अप्रूवल मिल जाता है गवर्नमेंट का तो we will make sure कि इस तरह का पैसा हम बच्चों को थ्रू चेक डिस्ट्रीब्यूट कर सकें डिस्ट्रिक्ट लेवल पे।
तो चिंतन शिविर के बाद आप लोग ने अलग अलग टूर किया अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को ईस्टर्न अरुणाचल में मिनिस्टर पी सोना सर के साथ। तो ये जो mid day meal PM Poshan scheme है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन को लेके हमने काफ़ी बार की, इस बार भी हम कर रहे हैं। तो एक दिन दी जाती है, एक दिन मिड डे मील में खिचड़ी या जो भी देते हैं, एक दिन देते हैं, एक दिन नहीं देते, ये गैप होता है। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट से तो फुल फंडिंग होती है इसकी, इसको लेके आप क्या कहेंगे प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन
नहीं, जहाँ पर अगर आपके पास में इस तरह की कंप्लेंट है कि एक दिन दिया जाता है, एक दिन नहीं दिया जाता, आप मेरे लेवल पे लेके आइए उसको या मुझे बताइए, तो उस पर हम will take strict action, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो पैसा मिलता है हमें और स्टेट गवर्नमेंट से जो थोड़ा असिस्टेंस मिलता है कुक की सैलरी में या और भी असिस्टेंस मिलता है, उसको देखते हुए हर दिन बच्चे को मिड डे मील जब स्कूल में आता है तो उसको मिलना है।
ऑन रिकॉर्ड है
और उसके लिए हमने एएमएस में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट किया है। जो आपका डेली मॉनिटरिंग सिस्टम होता है, लगभग 35-40% स्कूल से हमें मॉनिटरिंग में इंफॉर्मेशन मिल जाती है and which directly goes to government of India. हाँ, इस एएमएस में हमें अभी 100% सफलता नहीं मिल पाई है क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क के भी इशू है अरुणाचल प्रदेश में, बट फिर भी आज के दिन भी रिपोर्टिंग हमारी 25 से 30% है pm poshan पोर्टल पे। और जैसा आपने बोला है कि एक दिन छोड़ के एक दिन मिलता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कहीं ऐसा है तो मैं आपके चैनल के माध्यम से भी बताना चाहूँगा कि अगर ऐसा कुछ है तो आप मेरे नॉलेज में लेके आइए, then we'll take action.
आप एक्शन लेंगे। Sir, smart classes स्कूलों में हमने देखा कि एसी, टीवी जो दिए गए अभी ना इंस्टॉल किए गए हैं, ये स्मार्ट क्लास को लेके काफ़ी ज़्यादा स्कूलों में अ, हमने देखा है ये, तो आप लोग किस तरह से smart classes को लेके?
नहीं, इसमें आपकी बात ठीक है, दो तीन स्कूल में मैं भी गया तो मुझे भी लगा ऐसे कि सामान पहुंचाया हुआ है, सा, सामान पैक करके रखा हुआ है, टीवी भी पैक करके रखे हुए हैं। तो अब जाके हम एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं बहुत जल्दी, और उसके बाद में हम जहाँ जहाँ जो जो सामान हमारा रखा हुआ है, whether it is physical infrastructure, चाहे बिल्डिंग हो, स्कूल्स हो, बाउंड्री हो, उन सब की मैपिंग की जाएगी। मैपिंग करने के बाद में then we will take you know एक डिसीजन लिया जाएगा कि हम किस सामान की रिक्वायरमेंट कहाँ पर है। अगर जैसे आपने बताया कि अगर स्मार्ट क्लासरूम में अगर कहीं फंक्शनल नहीं है और उसको दूसरी जगह शिफ्ट किया जा सकता है, तो that also will will explore the possibilities. और जहाँ जहाँ पर ये सामान बंद पड़ा है या जहाँ यूज़ में नहीं आ रहा है, हम इसको जल्दी यूज़ में लाने के लिए डायरेक्शन दे रहे हैं।
सर, रीच टू टीच का क्या रोल था? रीच टू टीच एक एनजीओ के द्वारा जो बच्चों को ट्रे, ट्रेनिंग दी गई टीचर्स को स्कूलों में, उसका कोई सक्सेस हुआ सर?
हम्म। देखिए, रीच टू टीच जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में नीति आयोग का ट्राईपार्टेट एग्रीमेंट से हमें मिला हुआ है उनका असिस्टेंस, और वो प्रो बोनो पे काम करते हैं। उस we are not paying anything to them, but yes, जो पेडागोजी में है और जो टेंथ और ट्वेल्थ के आपके रिजल्ट को सुधारने के लिए जो उनको उनकी ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है, जो उनके स्किल्स हैं, जो उनके एक्सपर्टीज़ हैं, उसको हम यूज़ कर रहे हैं और उनके कारण हमें काफ़ी इसमें सहायता भी मिली है। हमने कुछ बुकलेट्स भी तैयार किए जो हम बच्चों को भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। एंड रीच टू टीच के पास अच्छा एक्सपोजर है, they have worked in various other states as well, तो जो उनका एक्सपीरियंस है उसको हम यूज़ कर रहे हैं।
सर, अ, ये जो चिंतन शिविर था, चिंतन शिविर को लेके आप क्या कहेंगे कि चिंतन शिविर में कितनी सक्सेसफुल हुई चिंतन शिविर जो कराया एजुकेशन डिपार्टमेंट में, उससे क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा एजुकेशन को इम्प्रूव करें?
जी। देखिए, चिंतन शिविर कितना सक्सेसफुल हुआ या कितना नहीं हुआ, इसको मैं अब मैं खुद नहीं बता सकता, क्योंकि हमने तो खुद ही चिंतन शिविर ऑर्गेनाइज किया है। मेरा मानना है अरुणाचल प्रदेश में एटलीस्ट हमने एजुकेशन के बाद में बहुत सीरियस होके एजुकेशन के लिए बात करना शुरू किया है। आज हम अपनी सिचुएशन को जानते हैं कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, हमारे ह्यूमन रिसोर्स के इश्यूज हैं, हमारे टीचर्स अगर हैं तो उनको ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, कुछ टीचर्स के पास कुछ स्कूलों में टीचर है जहाँ पर बच्चे नहीं हैं। तो ये बातें हमारे नॉलेज हमारे अब नॉलेज में आई हैं और हमने पब्लिक डोमेन में भी रखी हैं। हम सारे जितने ऑनरेबल मिनिस्टर्स हैं सबने इसमें शामिल हुए और सबने हमारी बातें सुनी और उन्होंने अपने आइडियाज़ दिए। उसमें आपके जितने भी सिविल सोसाइटी हैं, प्रबुद्ध जितने भी लोग हैं, वो सब शामिल हुए, स्टूडेंट यूनियन इसमें शामिल हुई। तो एटलीस्ट एजुकेशन के बारे में सीरियस टॉक शुरू हुआ है, तो और वही एक शुरुआत होती है। तो और इस तरह के इवेंट्स और भी होंगे, और सिर्फ इवेंट दिखाने के लिए इवेंट नहीं होंगे, क्योंकि चिंतन शिविर के बाद में भी हमने अपना एक पूरा इसका डिटेल्ड कंपोडियम जारी किया है, जिसमें हमने चिंतन शिविर में क्या क्या किया, उसके बाद क्या क्या डिसीजन लिए, और उसके बाद में ऑनरेबल मिनिस्टर सर जो पूरे अरुणाचल प्रदेश में अपने टूर्स कर रहे हैं, तो उससे ग्राउंड रियलिटी हमें पता लग रही है कि एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या है, गवर्नमेंट की फंडिंग किस तरफ होनी चाहिए, गवर्नमेंट का ध्यान किस तरफ एजुकेशन में कहाँ पर होना चाहिए, एलिमेंट्री एजुकेशन कितना इंपॉर्टेंट है। तो ये सब इश्यूज निकल के आए हैं सामने एंड मैं I am hopeful कि इस तरह की बातें क्योंकि हमने शुरू की हैं तो आने वाले टाइम में इसका बहुत बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाई देगा।
सर मोलेस्टेशन को लेके क्या कहेंगे? काफ़ी स्कूलों में ये गा रहे हैं कि धीरे धीरे मतलब कहीं कई जगह ऐसे केसेस उभर के आ रहे हैं कि बच्चों के साथ मोलेस्टेशन होती है, तो आप की तरफ से क्या स्ट्रिक्ट मैसेज है?
हम्म। देखिए, मोलेस्ट्रेशन में तो it is more you know depend on the upbringing of the person जो जिसने ऐसी हरकत की है, और uh, बाकी हम अपने टीचर्स को और uh, अपने जो सीनियर टीचर्स हैं, प्रिंसिपल हैं, डी डी एस सीज हैं, उनको हमने सेंसिटाइज किया है कि स्कूल्स में विजिट करें, स्कूल में जाके और थोड़ा विजिल भी रहे, देखते रहें कि कौन किस तरह से बिहेव कर रहा है स्कूल में। बच्चों के लिए हमने जो हम जो ये सैटरडे में बैगलेस सैटरडे करते हैं, बैगलेस सैटरडे में हमने specific specifically good touch bad touch जो छोटे बच्चों के लिए हैं उसके लिए क्लासेस रखी हैं, बड़े बच्चों के लिए एडोलेसेंस की क्लासेस रखी हुई हैं। आपके साथ में कैसा इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर कौन करता है उसको कैसे जज कर सकते हैं आप, इसके लिए भी हमने क्लासेस रखी हैं। और टीचर्स अब ट्रेनिंग भी दे रहे हैं, टीचर्स खुल के बात करते हैं बच्चों से।
सर जी, as a resident commissioner sir, अभी दिल्ली में एक और नया सदन अरुणाचल सदन बनने वाला है, उसकी कब तक तैयारी है, कब तक innovation?
तो जी हाँ, अरुणाचल निवास जल्दी ही हम इनॉग्रेट करने वाले हैं। उसमें कुछ इश्यूज़ हैं जो अभी रिजॉल्व हो जाएंगे, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर सप्लाई वगैरह के कुछ इश्यूज़ हैं, वो जल्दी रिजॉल्व हो जाएंगे। And I am hopeful by this, I I can not say you know give a date, but I am I am hopeful कि very soon we'll going to inaugurate.
Sir as a RC sir, आप जैसे लोगों की कंप्लेंट होती है अरुणाचल भवन और अरुणाचल हाउस दिल्ली में है, तो वीआईपी लोग अपने एमएलए के नाम पे मतलब महीने महीने रूम बुक कर लेते हैं, तो जब पेशेंट किसी को नीडी, किसी को ज़रूरत होती है, अरुणाचल के लोग जब जाते हैं, तो उसके लिए आप लोग कुछ ऐसी प्रबंध करें।
Hmm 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 हम्म। नहीं देखिए, अब ऐसा नहीं है। आ, अभी जितना मेरे नॉलेज में आया है, ऑनरेबल मिनिस्टर्स और एमएलए सब रिस्पॉन्सिबल हैं और इस तरह का कोई भी रूम, क्योंकि हम डे, डेली उसका चेक करते हैं, कोई भी रूम तीन से चार दिन से ज़्यादा ऑक्यूपाई नहीं रहता है। और जहाँ तक पेशेंट्स की बात है, पेशेंट्स का हम स्पेशल ध्यान रखते हैं। हमारी एक डेडिकेटेड टीम है जिसमें डॉक्टर भी हैं और उसके बाद में उसका असिस्टेंट्स हैं, उनका स्टाफ भी हैं, और प्राइवेट हॉस्पिटल में भी और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी हम लोग उनको पूरा असिस्टेंस देते हैं। और कुछ कुछ हॉस्पिटल्स में हम उनको कंसेशन भी दिलाते हैं जो डिस्काउंट हो सकता है अरुणाचल वासियों के लिए।
और मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि अगर किसी को भी कभी भी मेडिकल इमरजेंसी की ज़रूरत होती है, दिल्ली में कोई रिक्वायरमेंट होती है, आप बेझिझक अरुणाचल हाउस को अरुणाचल भवन में कांटेक्ट कीजिए, आपका पूरा असिस्टेंस मिलेगा, आपको सहायता मिलेगी। और अगर रूम अवेलेबल होगा तो रूम बिल्कुल मिलेगा। और ऐसा नहीं है कि रूम किसी के लिए स्पेशल कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड होता है, जो जिसकी रिक्वायरमेंट होती है, जिसकी अवेलेबिलिटी होती है, वो मिलता है। हमारे पास रूम बहुत लिमिटेड है अभी, नए भवन बन जाएंगे, जैसे धीरपुर में भी भवन बनने वाला है, वो हम स्पेशली स्पेसिफिकली डेडिकेट कर रहे हैं स्टूडेंट और पेशेंट्स के लिए, तो उसमें काफ़ी बड़े रूम होंगे, 64 65 के करीब काफ़ी ज़्यादा रूम है उसमें, तो वो प्रॉब्लम तब सॉर्ट आउट भी हो जाएगी। और सबसे अच्छी बात है, धीरपुर के सामने ही एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल भी बन रहा है। तो अरुणाचल गवर्नमेंट, क्योंकि मैंने मिजोरम में भी काम किया हुआ है, अरुणाचल गवर्नमेंट अपने यहाँ के अरुणाचल वासियों के लिए, उनकी मेडिकल नीड के लिए, उनको असिस्टेंस देने के लिए बहुत बहुत सजग है। और किसी भी तरह का कोई इशू आता है, आप any time you can contact RC office.
So last एक सैनिटेशन को लेके पीएचई डिपार्टमेंट की तरफ से भी कभी काफ़ी स्कूलों में हमने देखा, सरकारी स्कूलों में वाटर सप्लाई नहीं है, कनेक्शन तो है, तो आपकी तरफ से पीएचई से कोऑर्डिनेट हो रहा है?
हम्म हम्म नहीं, कोऑर्डिनेट पूरा हो रहा है। वाटर सप्लाई के इश्यूज अभी हमारे काफ़ी कम स्कूलों में रह गए हैं और जहाँ पर रह गए हैं वहाँ पर हमने अपने से बोरवेल का इंतज़ाम किया है। तो मेरे हिसाब से वाटर सप्लाई का अब ज़्यादा इशू नहीं रहे हैं। हाँ, लग छोटी स्कूल्स में रह सकते हैं, लेकिन जो कंसोलिडेशन चल रहा है स्कूलों का, जिसमें हम तीन चार स्कूलों को बंद करके एक बड़ा स्कूल बना रहे हैं और उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, तो we are making sure कि जो स्कूल बना रहे हैं it should complete in all aspect, तो वहाँ पानी भी होना चाहिए। तो उस चीज़ को देखते हुए ये सब इश्यूज तो अब रिजॉल्व हो जाएंगे बहुत जल्दी। जी, thank you.
Thank you sir.